Hello friend, welcome back our YouTube channel Ganesh agency. दोस्तों GRB company जो कि ऑलरेडी आप लोगों को पता है, ये कंपनी क्या करती है, घी बनाती है, बिस्कुट बनाती है, आइसक्रीम बनाती है, ऐसे ऐसे चीज़ें प्रोडक्ट जो कि खाने के लिए यूज होती है। ओके, बहुत दिनों से हमारा बस कंपनी एक ही पे चल रहा था, मैन्युफैक्चरिंग। अभी मैन्युफैक्चरिंग नहीं, अभी पैकिंग, पिकिंग, स्कैनिंग ये सब का जॉब लेके आया हुआ हूँ GRB company तरफ से। तो जो भी कैंडिडेट इजी वर्क, हल्का काम और एसी में बैठ के काम करना चाहते हैं, ऑब्वियसली आइसक्रीम है तो एसी लगा रहेगा, फ्रिज लगा रहेगा, तो इजीली आप लोग कर सकते हैं। मेल और फीमेल दोनों के लिए अप्लाई है, लेकिन अभी फिलहाल स्टार्टिंग के लिए मेल कैंडिडेट। ओके, और जो लोग ज़्यादा ट्राई करो अत्तिविले लोकेशन में जो लोग हैं वो लोग इस जॉब को अप्लाई करने के लिए, क्यों, उसमें हम लोगों को रूम देने का टेंशन खत्म हो जाएगा। अत्तिविले या शिक्कोट में जो लोग हैं, होसूर के जो लोग हैं वो लोग शिक्कोट आ सकते हैं, वही लोग जॉब के लिए ज़्यादा अप्लाई करो, क्यों, आप लोग आराम से अप एंड डाउन कर सकते हो। अभी जो लोग बाहर वाले हैं वो लोग क्या करेंगे, ऐसा नहीं कि हम लोग नहीं देंगे रूम, देंगे, ठीक है, उसके लिए आप लोग टेंशन मत लो। लेकिन मैं बोल रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग वैसे ट्राई करो, क्यों है तब उसमें अभी ऑलरेडी हमारा टोटल 20 से 25 रूम फंसा हुआ है ओनली कैंडिडेट के लिए, तो अभी और फिर रूम लेना पड़ेगा, तो और थिंक कर लो, ठीक है। तो इसीलिए जो लोग भी है, लेकिन बेस्ट प्लान मैं आप लोगों को बताऊं, थोड़ा हमको भी टेंशन कम होगा, आपको भी कंपनी के ऊपर डिपेंडेंट रहना नहीं पड़ेगा रूम के लिए, खाने के लिए, ठीक है। जब खुद कर सकते हो तो 4-5 लड़का एक साथ रेडी होके आ जाओ, थोड़ा पैसा खुद सिक्योर कर लो, ज़्यादा रेंट नहीं लगता है, एडवांस 10,000 और रेंट ओनली 3 से 4 हज़ार रुपया लगता है वो महीने में। अभी स्टार्टिंग के लिए 10,000 रुपीज़ लगेगा, खाना पीना के लिए 5,000 रुपये, यानी कि 15,000 रुपया आप लोग लगेगा, ठीक है। 5 आदमी आ रहे हो तो 3-3 हज़ार करके भी दे रहे हो तो भी बहुत हो जा रहा पैसा, ठीक है। 5 3 15, 15,000 रुपये आराम से आप लोगों का निकल जाएगा। इसमें ड्यूटी our क्या रहेगी, ड्यूटी our आपको 12 आवर ही रहेगा, लेकिन आपको खाना पीना कंपनी तरफ से मिल रहा है, ठीक है। 2 टाइम खाना शिफ्ट में है, और वर्क तो एकदम भी हार्ड नहीं है। जो लोग भी हार्ड काम नहीं कर सकते हैं वो लोग 100% इस कंपनी में आ सकते हैं। और जॉब लोकेशन आपको शिक्कोट ही रहेगा, ठीक है। अत्तिविले का नेक्स्ट स्टॉप है शिक्कोट, तो आप लोग जा सकते हैं। लेकिन डायरेक्ट कंपनी जाने से आपको काम नहीं मिलेगा, आपको Ganesh Agency ब्रांचेस विजिट करना पड़ेगा। ओके, Ganesh Agency ब्रांचेस कहाँ है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, 1 से लेके 10 तक आपको नंबर दिया गया है, उसी का साइड में लिखा गया है कौन सा जगह पे ये Ganesh Agency है। आप लोगों का जो Ganesh Agency नियर हो रहा है आप लोग उसमें जा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं बोल दूँ, एक हमारा हेड ब्रांच जो Whitefield में है, यूनिट 1 होसकोटे में है, यूनिट 2 गुलबर्गा में है, यूनिट 3 हुबली में है, यूनिट 4 तमिलनाडु में है, यूनिट 5 बिहार में है, यूनिट 6 अपना झारखंड में है, यूनिट 7 I think miss हो गया कि इतना सारा यूनिट है। यूनिट 7 भी शायद उड़ीसा में, ओके उड़ीसा भुवनेश्वर। यूनिट 8 अपना ऐसे ऐसे बहुत है, ओके इतना सारा याद नहीं रह रहा। हाँ, और यूनिट 8 वेस्ट बंगाल, यूनिट 9 उत्तर कर्नाटक और यूनिट 10 उड़ीसा भद्रक में। तो इतने सारे हैं कि बोल नहीं सक रहा मैं, याद भी नहीं रह रहा, फिर भी इतना सारा दिया हूँ, बस एक ही टाइम बात किया हूँ, उसमें रिमाइंडर है मेरे को। आप लोग आराम से जाओ, वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करो, उसमें आप लोगों को पूरा नंबर मिलेगा। और थोड़ा नीचे जाओगे वो ऑफिस का आपको एड्रेस भी मिलेगा, तो आप लोग जाके विजिट कर सकते हैं। सर को फ़ोन करो, सर GRB company available है, वो बताएगा हाँ अवेलेबल है, ठीक है सर मैं आ रहा हूँ ये डेट में, एंट्री करा के रख लो। एंट्री करा के रखोगे तो आपको सेफ्टी रहेगा। कैसे आप भूल जाओगे, ऑफिस वाला नहीं भूलेगा, तो आपको रिमाइंडर करेगा कि आज आपका आने का डेट था, तो आपको याद आएगा, ओके ठीक है मैं आ रहा हूँ, ओके। तो ऐसा फैसिलिटी आपको मिलता है। बहुत जल्दी कुछ प्लान हम लोग चेंज कर रहे हैं Ganesh Agency तरफ से, ओके, वो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा। तो जो भी है सैलरी मैंने बताया नहीं, सॉरी। 12 our duty रहेगा, फूड फैसिलिटी 2 टाइम कंपनी में रहेगा, ओके, डे शिफ्ट में नाइट शिफ्ट में 1 टाइम, और आपको 26 ड्यूटी रहेगा। सैलरी एटलीस्ट आपको 13,000 प्लस मिलेगा, ओके, 13,000 प्लस है, ऊपर और जितना मिलेगा वो अलग बात है। मैं जो भी सैलरी बोलता हूँ वो PF ESI cut के इन हैंड बोलता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं सिटी से बोल दूंगा 17,000 और बाद में आपका हाथ में आ रहा है 13,000। तो ऐसा काम हमारा Ganesh Agency नहीं करता है। हमारा Ganesh agency real and truth पे चलता है, ओके। तो इसीलिए जो लोग भी GRB company में अप्लाई करना चाहते हैं, जो भी आपका स्टेट सामने हो रहा है या डायरेक्ट आप लोग बेंगलोर आ रहे हैं, तो डायरेक्ट इस नंबर पे कॉल करके अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करूंगा आज का वीडियो आपको पसंद आए। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। जो लोग भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो। एवरीडे आपको 8:30 वीडियो आपको मिलती रहती है। कभी ज़्यादा अर्जेंट रहता है तो इवनिंग 5 o'clock भी वीडियो आ जाती है। उम्मीद करूंगा आज का वीडियो आपको पसंद आए। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करो। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।